झूठे प्रधानमंत्री से अपील करता हूं कि लाखों किसानों की जिंदगी के साथ मत खेलिए सर। आप प्रधानमंत्री, देश के प्रधानमंत्री, हम सबके प्रधानमंत्री। मैं समझता हूं कि आपको सत्ता की भूख है, लेकिन हमारे किसान मोर्चों पर डटे हुए हैं और वहां अगर कोरोना संक्रमण फैलेगा तो बहुत सारे लोगों की जान जो है जोखिम में चली जाएगी। अपना अहंकार त्यागिए, अपनी हठधर्मिता त्यागिए और किसानों की मांग मान के उनको ससम्मान सुरक्षित उनको वापस भेजने में मदद कराएं। कोरोना को हथियार बना के उनके साथ जुल्म जाति करने का प्रयास मत कीजिए। अगर आप ऐसा करेंगे तो मैं वचन देता हूं, मैं संकल्प लेता हूं कि अगर आपने ऐसा किया तो मैं लाखों दलितों को लेकर मोर्चों की तरफ निकलूंगा। अगर आपने ऐसा कदम उठाने का प्रयास किया, चाहे इसमें मेरी जान क्यों ना चली जाए, लेकिन मैं अन्याय अत्याचार के खिलाफ जो मेरी पहचान है मैं लड़ूंगा और मैं आपको इजाजत नहीं दूंगा कि आप हमारे किसानों के साथ मजाक करें, आप उनको हटाने का काम करें, उनके साथ जुल्म जाति करें, उनको उनके अगर आप गोलियों से भी खेलना चाहेंगे उनके साथ तो सीना हमारे सबसे पहले रहेंगे। मैं वचन देता हूं कि अगर आपने ऐसा करने का प्रयास किया तो मैं निकलूंगा अपने सब लोगों से अपील करके और पैदल निकलूंगा उन मोर्चों की तरफ, और इस लड़ाई को फिर हम लोग लड़ेंगे अगर आपने हमारे किसान परिवारों के साथ जुल्म जाति की तो ये सरकार इसे मेरी चेतावनी भी समझे, इस मामले में कोई समझौता नहीं होगा। पहले हम कई आंदोलन खो चुके हैं, लेकिन देश को बचाने के इस आंदोलन को नहीं खोने देंगे। कुछ लोग जो हैं देश में निजीकरण पे बहुत खुश थे कि प्राइवेटाइजेशन हो रहा है, बहुत अच्छी बात है, होना चाहिए। ये लोग काम नहीं करते हैं सरकारी वाले, सरकारी वाले जो हैं ये हाथ पे हाथ धर के खाते हैं। और सर अब कौन सा प्राइवेट हॉस्पिटल आपको एडमिशन दे रहा है? अब तो आप सरकारी के भरोसे हैं। सारे अधिकारी कर्मचारी, वो गवर्नमेंट हॉस्पिटल हो या फिर वो पुलिस हो या प्रशासन के लोग हो, आप तो उनके भरोसे हैं। आपको तो प्राइवेट चाहिए था। आप तो बड़े बड़े दावे कर रहे थे कि इससे तो जो है हम मकारे लोग जो हैं उसमें रूलिंग में बैठे हुए हैं, सरकारी की वजह से ये तो बंद होना चाहिए। और आप आज अब आपके पिताजी हॉस्पिटल में हैं और आप इलाज का खर्चा नहीं जुटा पा रहे हैं, आपकी माँ हॉस्पिटल में, आपकी बहन हॉस्पिटल में, आपकी पत्नी हॉस्पिटल में, आपका बच्चा हॉस्पिटल में है, तो सर अब कौन से सरकारी वाले को गाली देंगे? ये अपनी जिम्मेदारियों से भाग के काम नहीं चलेगा। ये जो देश का, देश के जो लोग हैं ये चुनाव के समय अपनी जिम्मेदारी से भागते हैं और ये सवाल नहीं करते हैं। निजीकरण पे खुश होने वालों से मैं दोबारा पूछना चाहता हूं सर, अब जहां आपकी आय इतनी अच्छी नहीं है, आपको तो पता है ना कि प्राइवेट वाले तो अभी किसी की गाड़ी भी रख ली, वो डेड बॉडी नहीं दे रहे थे तो किसी की गाड़ी भी रख ली उन्होंने कि भाई गाड़ी छोड़ जाओ, गाड़ी हम लोग सीज रखेंगे अपने पास, अगर जब पैसे चुका दोगे तब ले जाना। ये प्राइवेट। और आज अगर आप प्राइवेट में हैं, आपकी बीवी बीमार है तो आपको छुट्टी चेंज नहीं मिलेगी, आपकी माँ बीमार है तो छुट्टी नहीं मिलेगी।
ये प्राइवेट सेक्टर तो अब छुट्टी मार के बैठ जाएगा, सरकारी कर्मचारी अभी भी जाएँगे, अपनी जान को जोखिम में लेंगे, सफ़ाई कर्मचारी जाएगा सड़कों पर, अधिकारी कर्मचारी जाएँगे। तो क्योंकि आपको जानकारी नहीं है और आप जानना नहीं चाहते, आप सवाल नहीं करना चाहते, इसलिए आप इन सब चीज़ों से अनभिज्ञ हुए बैठे हैं और आप जानना भी नहीं चाहते। देखिए, मैं बहुत सीधी बात आपसे कर रहा हूँ, ये इसमें कोई चोरी नहीं है। ये जो अडानी अंबानी के किराए पे लाए गए लोग हैं, ये आपका भला नहीं कर सकते हैं, ये आप जान लीजिए। ये जो किराए पे लाए हुए लोग हैं, जो अडानी अंबानी के अपने लोग हैं, ये आरएसएस भाजपा के लोग आपका भला नहीं कर सकते। और जो लोग पहले भी सरकार में रहे उन्होंने कितना भला किया आप देख लीजिए। दूसरे देशों की तुलना में हम लोग कहाँ हैं, और आज भी लोग हवन से खत्म कर रहे हैं कोरोना, पूजा पाठ से खत्म कर रहे हैं, तो हॉस्पिटल तो की जरूरत ही नहीं उन लोगों को, तो उनको तो नहीं जाना चाहिए हॉस्पिटल, जो आज भी पाखंडवाद में घूम रहे हैं। और मुझे दुख है कि यहाँ तो आप हालात देखिए, मुसलमान होना अपराध है। जब पिछली बार तबलीगी जमात पे बात आई थी तो कितना बवाल कटा था, हम लोग हम, ये देश के लोगों ने पानी पी पी के गालियां दी थी मुसलमानों को। और अब करो, अब कुंभ में क्योंकि आपका वोट खतरे में पड़ जाएगा तो आप नहीं बोलेंगे। और जब कुंभ में बैठे हुए हमारे महामंडलेश्वर ये कह रहे हैं कि भाई ये तो रहेगा कोरोना, ये क्या नाम कुंभ, जब सरकार के लोगों की बात नहीं मानते तो आप मुकदमा तो दर्ज नहीं करेंगे उनके ऊपर, ना ही उनसे सवाल करेंगे, ना ही पुलिस भेज के जोर जबरदस्ती करेंगे, ना ही उनको जो है जेल में डालेंगे, क्योंकि आपका हिंदू वोट खतरे में पड़ जाएगा। तो वोटों के सौदागरों को मैं पूछना चाहता हूं कि भाई आप आम आदमी की जान क्यों खतरे में, क्योंकि जो वहां गया है कुंभ में और वो कुंभ से आएगा और जाएगा जनता के बीच में, तो अगर उससे संक्रमण फैलेगा तो कौन जिम्मेदार होगा, इसकी जिम्मेदारी कौन लेगा? कोई विपक्ष के लोग रैली नहीं कर सकते हैं, विपक्ष के लोग रोड शो नहीं कर सकते, विपक्ष के लोग नहीं निकल सकते, उन पर मुकदमे दर्ज हो जाएंगे, लेकिन आपको, आप तो सही पे भी सवाल नहीं कर सकते हैं। तो कुंभ से आस्था का की चटनी से मुक्ति तो हो सकती है, आपकी आत्मिक मुक्ति तो हो सकती है, लेकिन क्या उसके बाद जो हो रहा है उसकी जिम्मेदारी कौन लेगा? प्रधानमंत्री या वो धार्मिक गुरु या तमाम लोग, कौन लेगा जिम्मेदारी? क्योंकि आम आदमी तो ले नहीं सकता। मैं मैं कैसे ले सकता हूं, मेरे पास तो कलम ही नहीं है, वो कलम की ताकत। मैं सरकार में होता तो मैं होने ही नहीं देता सब चीजें। हमारी तो बुनियाद पहले, क्योंकि हम जानते हैं, हम उस वर्ग से आते हैं, गरीब वर्ग से, जहां दिक्कत है। नब्बे परसेंट इस देश के गरीब लोगों के लिए, हम तो उनके लिए सोचते जहां होते, जिस क्षेत्र में होते, जिस स्टेट में होते, वहां के लिए सोचते कि अगर भविष्य में ऐसा हो जाए तो फिर क्या होगा।
हम तो सरकारी स्कूल में पढ़ने वाले लोग, हम तो उन पे ध्यान देते हैं जहाँ से बुनियादी, जहाँ से देश को मजबूती देनी है। तो ये हालात हैं और इस हालात के कारण मैं याद दिला रहा हूँ और मैं अपने साथियों से कहना चाहता हूँ कि हम 25 तारीख को हिसाब मांगे हरियाणा सरकार से। रमन वाल्मीकि भाई की हत्या हुई थी जेल में, एक साल हो गया 25 तारीख को। मैं उनको भी नमन करता हूँ, लेकिन इंसाफ नहीं मिला अभी तक। तो 25 तारीख को हम हरियाणा सरकार से भी जवाब मांगेंगे कि क्या हमें, हमारे साथ न्याय अत्याचार होगा तो क्या हमें न्याय नहीं मिलेगा? जो कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है हमारा, लोकतांत्रिक संवैधानिक अधिकार है, राइट टू लाइफ, और न्याय भी हमारा जन्म से अधिकार है, वो नहीं मिलेगा। तो रमन भाई के परिवार के हौसले टूट गए, लेकिन मैं उनसे भी निवेदन है, हौसले नहीं तोड़ने, हम लोग उन न्याय, जब तक न्याय नहीं मिलेगा इस लड़ाई को लड़ते रहेंगे, हम आपके साथ हैं सब लोग। तो 25 तारीख को उनके लिए न्याय की मांग भी करेंगे। लेकिन मैं नौजवानों से, जो इक्यावन परसेंट नौजवान हैं देश के, मैं उनसे अपील कर रहा हूं, वो हमारी बहनें हों, वो हमारे नौजवान साथी युवा हों, पुरुष हों, कि अगर आप इस भ्रष्टाचार की राजनीति से, आप इस दोगली झूठी धर्म की चटनी वाली राजनीति से, आप अगर देश के, देश के अच्छे नागरिक हैं, देश को आगे बढ़ाना चाहते हैं, देश को के नाम को रोशन करना चाहते हैं, तो आपको राजनीति में हिस्सेदारी तो करनी पड़ेगी, वरना अयोग्य लोग ऐसे ही शासन करेंगे और देश बर्बाद होता रहेगा। उनके एजेंडे में ये सब चीजें है ही नहीं। तो मैं ये भी कह देता हूं कि भाई बहुसंख्यक होने से भी परिवर्तन नहीं हो सकता। परिवर्तन होने के लिए तो आपको जागरूक होना पड़ेगा, आपको शिक्षित होना पड़ेगा, आपको जो है वो स्वाभिमानी बन-, बनना पड़ेगा, आपको जागरूक रहनी पड़ेगा और आम आदमी को भी जागरूक करना पड़ेगा, लोगों को बताना पड़ेगा कि लोकतंत्र किस लिए और सरकारें किस लिए हैं। तो मैं आपसे अपील कर रहा हूं कि एकजुट होकर सरकार के खिलाफ लड़ें और उन सब सरकारों के खिलाफ लड़े जहां जहां आप ये भी देख लीजिए कि देश के कौन से प्रदेश में हालात बहुत सामान्य हैं, जहां सारी सुविधा है, यानी कि सारे लोग भ्रष्ट हैं। तो उन सब के खिलाफ आपको लड़ना होगा। और मैं युवाओं से, देश के युवाओं से आह्वान करता हूं कि एकजुट होके, क्योंकि बाबा साहब अंबेडकर ने भी कहा था कि जब मेरे हित में और देश हित में टकराव होगा, मैं दोबारा से इस लाइन को दोहराता हूं, ये लाइन अंत की लाइन, कि जब मेरे समाज के हित में और देश हित में टकराव होगा तो मैं अपने समाज के लिए खड़ा रहूंगा, और जिस दिन देश हित में और मेरे हित में टकराव होगा तो मैं देश के लिए खड़ा रहूंगा। तो आज मैं इस देश के करोड़ों नौजवानों से कहना चाहता हूं कि एकजुट होके इन झूठी दोगली और ये जो सरकार है, जो जिनके, जिनके एजेंडे में ये नहीं है, उनके खिलाफ लड़ने का काम कीजिए, एकजुट रहिए। मैं आम जनता से भी अपील करूंगा, लेकिन उससे पहले मैं देश के झूठे प्रधानमंत्री से अपील करता हूं कि लाखों किसानों की जिंदगी के साथ मत खेलिए सर।
आप प्रधानमंत्री, देश के प्रधानमंत्री, हम सबके प्रधानमंत्री। मैं समझता हूं कि आपको सत्ता की भूख है, लेकिन हमारे किसान मोर्चों पर डटे हुए हैं और वहां अगर कोरोना संक्रमण फैलेगा तो बहुत सारे लोगों की जान जो है जोखिम में चली जाएगी। अपना अहंकार त्यागिए, अपनी हठधर्मिता त्यागिए और किसानों की मांग मान के उनको ससम्मान सुरक्षित उनको वापस भेजने में मदद कराएं। कोरोना को हथियार बना के उनके साथ जुल्म जाति करने का प्रयास मत कीजिए। अगर आप ऐसा करेंगे तो मैं वचन देता हूं, मैं संकल्प लेता हूं कि अगर आपने ऐसा किया तो मैं लाखों दलितों को लेकर मोर्चों की तरफ निकलूंगा। अगर आपने ऐसा कदम उठाने का प्रयास किया, चाहे इसमें मेरी जान क्यों ना चली जाए, लेकिन मैं अन्याय अत्याचार के खिलाफ जो मेरी पहचान है मैं लड़ूंगा और मैं आपको इजाजत नहीं दूंगा कि आप हमारे किसानों के साथ मजाक करें, आप उनको हटाने का काम करें, उनके साथ जुल्म जाति करें, उनको उनके अगर आप गोलियों से भी खेलना चाहेंगे उनके साथ तो सीना हमारे सबसे पहले रहेंगे। मैं वचन देता हूं कि अगर आपने ऐसा करने का प्रयास किया तो मैं निकलूंगा अपने सब लोगों से अपील करके और पैदल निकलूंगा उन मोर्चों की तरफ, और इस लड़ाई को फिर हम लोग लड़ेंगे अगर आपने हमारे किसान परिवारों के साथ जुल्म जाति की तो ये सरकार इसे मेरी चेतावनी भी समझे, इस मामले में कोई समझौता नहीं होगा। पहले हम कई आंदोलन खो चुके हैं, लेकिन देश को बचाने के इस आंदोलन को नहीं खोने देंगे। तो अगर सरकार गोली से खेलना चाहेगी, बंदूकों से, तो सीने हमारे मजबूत है, हम आपकी गोलियों का दम देखने के लिए भी आएंगे, लेकिन इस बार नहीं। और मेरी अपील है आम आदमियों के साथ भीम आर्मी और आजाद समाज पार्टी कार्यकर्ता तो बहुजन समाज के लोगों से, हर उस व्यक्ति से जो सक्षम है कि गरीब लोग परेशान हैं, वो अपने लोगों को बचाना चाहते हैं, सरकार ने सुविधाएं नहीं दी, उनकी मदद कीजिए। आप लोग निकलिए और अपनी जान की सुरक्षा करते हुए जो जरूरी चीजें हैं जैसे मास्क, सैनिटाइजर और ग्लव्स वगैरह पहन के उनकी आर्थिक या जो भी मदद आप कर सकते हैं आप कीजिए और अपने देश के लोगों को सुरक्षित कीजिए, क्योंकि जब ये देश के लोग ही नहीं रहेंगे तो आप लोग लड़ेंगे किसके लिए? तो वो लोग धोखा कर रहे हैं, आप लोग मत कीजिए। मेरी आपसे अपील है भीम आर्मी और आजाद समाज पार्टी कार्यकर्ताओं से कि जहां भी कोई परेशान हो और वो आपसे मदद मांगे, मैं तो कर रहा हूं, क्योंकि मैं अभी सरकार में नहीं हूं तो मैं लोगों से मदद ले लेके कर रहा हूं, लोगों से अपील करता हूं, लोगों को फोन करता हूं, कॉल करता हूं कि मदद कीजिए। लेकिन मैं आपसे ये कहता हूं कि आप जिस भी जरूरतमंद की मदद कर रहे हैं तो अपने आप को सौभाग्यशाली मानिए। और ये झूठ, पाखंडवाद और तमाम तरह की चीज़ों से निकल के विज्ञान के क्षेत्र में जाइए। आज जो अगर कोई चीज़ आपको बचा सकती है तो वो दवाई, बेहतर इलाज है।
तो मेरा आज का जो लाइव था, इसके लिए मैं आपका धन्यवाद करता हूं कि आप हजारों की संख्या में इसको सुन रहे हैं, लेकिन इस पर अमल भी करना है। सत्ता, राजनीतिक व्यवस्था इसीलिए कि परिवर्तन किया जाता। इकहत्तर साल में आज भी जो है, अगर देश में चौरासी करोड़ लोग सस्ते राशन पर निर्भर है तो बदला क्या है देश में? यानी कि लोगों ने बदलना ही चाहा। लोग चाहते हैं गरीब लोग उनके मोहताज बने रहे, उनकी, उनके अधीन बने रहे। मैं इस व्यवस्था को बदलने में आपकी मदद चाहता हूं। अपने देश को का जो नाम है दुनिया में, सोने की चिड़िया, उसको दोबारा से बुलंद करने के लिए, इस झूठी धर्म की, छल की, मंदिर मस्जिद की, पाखंडवाद की राजनीति से बाहर निकाल देश के लिए कुछ करने के लिए, देश के वंचित वर्ग के तबके को अधिकार के लिए और देश के गौरव को जिंदा रखने के लिए, उस गौरव को जब जय भीम जय भारत कहते हैं तो गर्व से हमारा सीना जो है चौड़ा होता है। जब टीम इंडिया जीतती है तो हम लोग गर्व करते हैं। जब भारत से कोई गोल्ड मेडल लेके आता है, चाहे ओलंपिक में हो या एशियाड में हो, कहीं भी, तो हम लोग फूले नहीं समाते। जब भारत का कोई व्यक्ति टॉप करता है या भारत का नाम रोशन करता है तो हम लोग अपने आप को गौरवान्वित महसूस, भारत के सम्मान के लिए। मैं देश के नौजवानों से ये कहना चाहता हूं कि दूसरों के भरोसे मत छोड़िए, ईश्वर के भरोसे मत छोड़िए, किसी के भरोसे मत छोड़िए, अपनी लड़ाई लड़िए और अपने देश को सुरक्षित रखने के लिए और अपने देश के लोगों को सुरक्षित रखने के लिए कदम बढ़ाइए। निकलिए, घर से निकलिए और मदद कीजिए। हाँ, यहाँ आपको मुसीबतों के सामने भी करने पड़ेंगे, लेकिन इससे नहीं घबराना। ये तो सहने पड़े हमारे गुरुओं महापुरुषों को। जब भी हमने परिवर्तन की लड़ाई लड़ी है तो बहुत कुछ कुर्बान करना पड़ा है। तो खूब मदद करें। ये मदद जो है लोगों के प्रति आपके भरोसे को और मजबूत करेगी। जय भीम, जय भारत, जय संविधान, जय विज्ञान, जय लोकतंत्र। और अपनों की खोनों की खोने की कीमत वही जानता है जिसने कोई अपना खोया है। मैं तो इस समाज को परिवार मानता हूँ, इस पूरे देश को परिवार मानता हूँ, बहुजन समाज को परिवार मानता हूँ। मैं तो करोड़ों माताओं बहनों के दुख को, उनके आंसुओं को पूछना चाहता हूँ। मैं तो अपने बुजुर्गों के की पगड़ी का सम्मान रखना चाहता हूँ। मैं तो नौजवानों के लिए हक अधिकार चाहता हूँ, उनके लिए रोजगार चाहता हूँ, उनके लिए अच्छे एजुकेशन चाहता हूँ, उनके लिए न्याय चाहता हूँ। मैं तो देश में समता, समानता, बंधुत्व, भाईचारे पर आधारित समता मूलक समाज की स्थापना के लिए बाबा साहब अंबेडकर और मान्यवर कांशीराम साहब के सपने को पूरा करना चाहता हूँ।
और इस लड़ाई में मैं आपका साथ भी चाहता हूँ। बहुत बहुत आभार। आप सभी का मंगल हो। करुणा के सागर तथागत बुद्ध की अनुकंपा हम सब लोगों पे हो। हमारे गुरुओं महापुरुषों की अनुकंपा हम सब लोगों पे हो। सतगुरु रविदास जी महाराज, भगवान वाल्मीकि महाराज, गुरु नानक देव, संत कबीर की अनुकंपा हम पे हो। और वो अनुकंपा इसलिए हो कि हमें सद्बुद्धि मिले देश के लोगों को, और हम लोग इस नकम्मी और भ्रष्टाचारी सरकारों को हटा के अच्छे लोगों को काम करने का मौका दे, जिससे कि भारत का भविष्य जो है वो अच्छा। बहुत बहुत धन्यवाद, आभार। जय भीम।
Audio.